गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन। क्या gayatri sadhna से कभी अनिष्ट हो सकता है? इस पर गुरुदेव की क्या विचार है हम जानते हैं। गुरुदेव को साक्षी मानकर मैं वीडियो को चालू करती हूँ। मंत्रों की sadhna की एक विशेष विधि व्यवस्था होती है। नित्य sadhna पद्धति से निर्धारित कर्मकांड के अनुसार मंत्रों का अनुष्ठान साधन पुरस्सरण करना होता है। आमतौर से अविधिपूर्वक किया गया अनुष्ठान साधक के लिए हानिकारक होता है और लाभ के स्थान पर उससे अनिष्ट की संभावना रहती है। ऐसे कितने ही उदाहरण मिलते हैं कि किसी व्यक्ति ने किसी मंत्र की या किसी देवता की sadhna अथवा कोई योगाभ्यास या तांत्रिक अनुष्ठान किया, sadhna की नीति रीति में कोई भूल हो गई या किसी प्रकार का अनुष्ठान खंडित हो गया तो उसके कारण साधक को भारी विपत्ति में पड़ जाना पड़ता है। ऐसे प्रमाण इतिहास पुराणों में भी मिलते हैं। व्रत और इंद्र की कथा इसी प्रकार की है। वेद मंत्रों का अशुद्ध उच्चारण करने पर उन्हें घातक संकट सहना पड़ा था। अन्य वेद मंत्रों की भांति गायत्री का भी शुद्ध सस्वर उच्चारण होना और विधि पूर्वक sadhna करना उचित है। विधि पूर्वक किए हुए अनुष्ठान सदा शीघ्र सिद्ध होते हैं और उत्तम परिणाम उपस्थित करते हैं। इतना होते हुए भी वेद माता गायत्री में एक विशेषता है कि कोई भूल होने पर उनका हानिकारक फल नहीं होता। जिस प्रकार दयालु, उदार और बुद्धिमती माता अपने बालकों की सदा हित चिंतना करती रहती है, उसी प्रकार गायत्री शक्ति द्वारा भी साधक का हित ही संपादन होता है। माता के प्रति बालक गलतियां भी करते रहते हैं, उनके सम्मान में बालक से त्रुटि भी हो जाती है और कई बार तो वे उल्टा आचरण कर बैठते हैं। इतने पर भी माता ना तो उनके प्रति दुर्भाव मन में लाती है और ना उन्हें किसी प्रकार की हानि पहुंचाती है। जब साधारण माताएं इतनी दयालुता और क्षमा प्रदर्शित करती हैं तो जगत जननी वेद माता सद्गुणों की दिव्य सुरसरी गायत्री से और भी अधिक आशा की जा सकती है। वह अपने बालकों की अपने प्रति श्रद्धा भावना को देखकर प्रभावित हो जाती हैं। बालक की भक्ति भावना को देखकर माता का हृदय उमड़ पड़ता है। उसके वात्सल्य की अमृत निर्झरणी फूट पड़ती है, जिसके दिव्य प्रवाह में sadhna की छोटी छोटी भूलें जो कर्मकांड में अज्ञानतावश हो जाती हैं, वो त्रुटियां तिनके के समान बह जाती हैं, गलतियों को माँ भूल जाती हैं। सतोगुणी साधन की विपरीत फल ना होने का विश्वास भगवान श्री कृष्ण ने गीता में भी दिखाया है।
भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, सत्कार्य के आरंभ का नाश नहीं होता, वह गिरता पड़ता आगे बढ़ता चलता है, उससे उल्टा फल कभी नहीं मिलता। ऐसा कभी नहीं होता कि सत इच्छा से किया हुआ कार्य असत हो जाए और उसका शुभ परिणाम ना न, ना निकले। थोड़ा भी धर्म कार्य बड़े भयों से रक्षा करता है। gayatri sadhna ऐसा ही सात्विक सत्कर्म है जिसे एक बार आरंभ कर दिया जाए तो मन की प्रवृत्तियां उस ओर अवश्य ही आकर्षित होती हैं और बीच में किसी प्रकार यदि छूट भी जाए तो फिर भी समय समय पर बार बार उस साधक को पुनः आरंभ करने की इच्छा होती है। किसी स्वादिष्ट पदार्थ का एक बार स्वाद अगर मिल जाए तो बार बार उसे प्राप्त करने की इच्छा हुआ करती है। गायत्री ऐसा ही अमृतोमत स्वादिष्ट आध्यात्मिक आहार है जिसे प्राप्त करने के लिए आत्मा बार बार मचलती है, बार बार चीख पुकार करती है। उसकी साधना में कोई भूल रह जाए तो भी उल्टा परिणाम नहीं निकलता। किसी विपत्ति, संकट या अनिष्ट का उसकी साधना में सामना भी नहीं करना पड़ता। त्रुटियों का परिणाम यह हो सकता है कि आशा से उसे कम फल मिले या अधिक से अधिक ये भी हो सकता है कि उसकी साधना निष्फल रह जाए। इस साधना को किसी थोड़े से भी रूप में प्रारंभ कर देने से उसका फल हर दृष्टि से उत्तम होता है। उस फल के कारण उन भयों से मुक्ति मिल जाती है जो अन्य उपायों से बड़ी कठिनाइयों से हटाए या मिटाए जा सकते हैं। इस विषय को और अधिक स्पष्ट करने के लिए भागवत के बारहवें स्कंद में नारद जी ने भगवान नारायण से यही प्रश्न किया कि आप ऐसा कोई उपाय बताएं जिसे अल्प शक्ति के मनुष्य भी सहज में कर सकें और जिससे माता प्रसन्न होकर उनका कल्याण करे, क्योंकि सभी देवताओं की साधना में प्रायः आहार विहार विधि विधान त्याग तपस्या के कठिन नियम बतलाए गए हैं, जिसको सामान्य श्रेणी और थोड़ी बुद्धि विद्या वाले व्यक्ति पूरा नहीं कर सकते। इस पर भगवान ने कहा, हे नारद, मनुष्य अन्य कोई अनुष्ठान को करे या ना करे, पर एकमात्र गायत्री में ही जो दृढ़ निश्चय रखते हैं वे अपने जीवन को धन्य बना लेते हैं। हे महामुनि, जो संध्या में अर्घ देते हैं और प्रतिदिन गायत्री का तीन हजार जप करते हैं, वे देवताओं द्वारा भी पूजने योग्य बन जाते हैं। जप करने से पहले उसका न्यास किया जाता है, क्योंकि शास्त्राकारों का कथन है कथन है कि देवो भूत्वा देवम यजेत, अर्थात देव जैसा बनकर दे, देवों का यजन करना।
परंतु किसी कठिनाई या प्रमाद से न्यास ना कर सके और सच्चिदानंद गायत्री का निष्कपट भाव से ध्यान करके केवल उसका ही जप करता रहे तो भी पर्याप्त है। गायत्री का एक अक्षर सिद्ध हो जाने से भी उत्तम ब्राह्मण विष्णु शंकर ब्रह्मा सूर्य चंद्र अग्नि के समान स्पर्धा करता है। जो साधक नियम अनुसार गायत्री की उपासना करता है, वह उसी के द्वारा सब प्रकार की सिद्धियाँ प्राप्त कर लेता है, इसमें कुछ भी संदेह नहीं है। इस कथन से विदित होता है कि इस युग में गायत्री की सात्विक और निष्काम साधना ही सर्वश्रेष्ठ है, उससे निश्चित रूप से आत्मकल्याण होता है। इन सब बातों पर विचार करते हुए साधकों को निर्भय मन से समस्त आशंकाओं एवं भयों को छोड़कर गायत्री की उपासना करनी चाहिए। ये साधारण अस्त्र नहीं है जिसके लिए नियत भूमिका बांधे बिना काम न चले। मनुष्य यदि किन्हीं छुट्टल वनचर जीवों को पकड़ना चाहे तो उसके लिए चतुरतापूर्वक उपायों की आवश्यकता पड़ती है, परंतु बछड़ा अपनी माँ को पकड़ना चाहे तो उसे मातृ भावना से माँ पुकार देना मात्र काफी होता है। गौ माता खड़ी हो जाती है, वात्सल्य के साथ बछड़े को चाटने लगती है और उसे अपने पयोधरों से दुग्धपान कराने लगती है। आइए हम भी वेद माता को सच्चे अंतःकरण से भक्ति भावना के साथ पुकारें और उसके अंतराल से निकला हुआ अमृत रसपान करें। हमें शास्त्रीय साधना पद्धति से उसकी साधना करने का शक्ति एवं प्रयत्न करना चाहिए। अकारण भूल करने से क्या प्रयोजन है, यानी कि हमको जानबूझकर भूल नहीं करनी चाहिए। अनजाने में हो जाए तो माँ माफ़ कर देती है, लेकिन जानबूझकर अगर हम गलती करेंगे तो माँ कब तक माफ़ करेंगी। अपनी माता अनुचित व्यवहार से को भी क्षमा कर देती है, पर इसका तात्पर्य ये नहीं कि उसके प्रति श्रद्धा भक्ति में कुछ ढील या उपेक्षा की जाए। जहाँ तक बन पड़े पूर्ण सावधानी के साथ साधना करनी चाहिए, पर साथ ही इस आशंका को मन से निकाल देना चाहिए कि किंचित मात्र भूल हो गई तो बुरा होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। इस भय के साथ gayatri sadhna से वंचित रहने की आवश्यकता नहीं है। स्पष्ट है कि वेद माता अपने भक्तों की भक्ति भावना का प्रधान रूप से ध्यान रखती हैं और अज्ञानतावश हुई छोटी छोटी भूलों को माँ क्षमा कर देती हैं। तो इस तरह से माँ अपने भक्तों के द्वारा, अपने बच्चों के द्वारा जो अगर अज्ञानतावश अगर भूल हो जाती है तो माँ खुद ही माफ़ कर देती हैं। जब एक साधारण माँ माफ़ कर सकती है तो वो तो जगत जननी परमेश्वरी हमारी माँ है, वो हमारी भूलों को क्यों क्षमा नहीं करेंगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम जानबूझकर बार बार भूलों को दोहराएं और अश्रद्धा से माँ की साधना करें। अश्रद्धा से अगर हम साधना करेंगे, भूलों को करेंगे तो माँ तो फिर रुष्ट होंगी ही। इसलिए अगर आपसे कोई भूल हो जाए तो माँ से क्षमा मांग लें और अपनी साधना में बढ़ जाएं और निश्चिंत हो जाएं, माँ कभी हमारा बुरा नहीं करेंगी। तो इसके बाद में फिर हम साधकों के लिए कुछ जो नियम है, आवश्यक नियम बतलाए गए हैं, उनके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। साधक जब साधना करे तो उनको किन किन नियमों का पालन करना चाहिए, कौन से आवश्यक नियम हैं गुरुदेव द्वारा जो बताए गए हैं गायत्री महाविज्ञान पुस्तक में, उसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आपकी जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।